हेलो बच्चों, आज हम slope of velocity time graph का टॉपिक पढ़ेंगे। यहाँ पे हमें वेलोसिटी टाइम ग्राफ गिवन होगा, उस वेलोसिटी टाइम ग्राफ में हमें स्लोप कैलकुलेट करना होगा, स्लोप फाइंड करना होगा। ओके, देखिए जैसे यहाँ पे ये वेलोसिटी का एक्सिस है, ये आपका टाइम का एक्सिस है और यहाँ पे ये स्ट्रेट लाइन ग्राफ बन रखा है। इसी वेलोसिटी टाइम ग्राफ में मुझे स्लोप कैलकुलेट करना है, स्लोप बताना है। अब देखो स्लोप होता क्या है आपका, angle between graph and time axis. ये जो आपका स्ट्रेट लाइन ग्राफ है, ये ग्राफ और ये जो टाइम एक्सिस है, इसमें जो भी एंगल बन रहा होगा, सपोज करके अल्फा एंगल बन रहा है, तो वो जो टेन अल्फा की जो वैल्यू होगी उसी को स्लोप बोला जाता है। ठीक है, हमेशा याद रखना, कभी भी आपके सामने कोई भी ग्राफ गिवन है, वो ग्राफ इस टाइम एक्सिस के साथ जो एंगल बनाता है ना, उसे स्लोप बोला जाता है। ओके, अब देखो इस स्लोप को हम कैसे कैलकुलेट करें। सबसे पहले यहाँ पे लिखा है मुझे स्लोप फाइंड करने के लिए मुझे ग्राफ और टाइम एक्सिस में एंगल बताना है। तो देखिए यहाँ पे ये जो ग्राफ है और ये आपका टाइम एक्सिस है, इसमें मुझे एंगल फाइंड करना है। तो देखो आपको क्या करना है, इस लाइन को आगे प्रोड्यूस करना है इस तरीके से, और ये टाइम एक्सिस को भी ये मैंने प्रोड्यूस कर दिया। ठीक है, तो यहाँ पे सपोज करके ये अल्फा एंगल बन रहा है, यहाँ पे ये आपका अल्फा एंगल बन रहा है। अब मुझे क्या करना है, इसकी टेन अल्फा की वैल्यू फाइंड करनी है, वही स्लोप माना जाएगा। अब इसे कैसे करेंगे, देखो यहाँ पे ये जो स्लोप होता है, स्लोप आपका होता है टेन अल्फा। अब देखो यहाँ पे आगे क्या लिखा है, slope of velocity time graph gives acceleration. ये जो आपका स्लोप होता है, जिसे मैं टेन अल्फा बोल रहा हूं, ये आपको क्या देता है, एक्सेलरेशन देता है। देखो ये जो स्ट्रेट लाइन ग्राफ होता है ना, ये आपका कांस्टेंट एक्सेलरेशन को रिप्रेजेंट कर रहा है। मैंने आपको कांस्टेंट एक्सेलरेशन के ग्राफ प्लॉट करने सिखाए थे। इससे पहले वाले वीडियो में हमने वेलोसिटी टाइम ग्राफ हमने प्लॉट किया था, वहां पे मैंने स्ट्रेट लाइन ग्राफ के बारे में आपको बताया था कि ये जो स्ट्रेट लाइन होता है ये यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन का ग्राफ होता है। ठीक है, अब देखो जो एक्सेलरेशन होता है आपका, एक्सेलरेशन का फॉर्मूला क्या होता है, एक्सेलरेशन का जो फॉर्मूला होता है आपका, change in velocity upon change in time, इसे इंटरवल ऑफ टाइम भी बोला जाता है। तो इसे हम फाइनली चेंज इन वेलोसिटी निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, final velocity minus initial velocity, और ये इंटरवल ऑफ टाइम है, तो जो भी टाइम में जो चेंज हुआ है उसे क्या बोलेंगे हम, final time minus initial time. Okay, अब देखो यहाँ पे क्या करना है मुझे, अगर मुझे स्लोप को कैलकुलेट करना है, इस टेन अल्फा की वैल्यू अगर मुझे फाइंड करनी है, तो टेन अल्फा की वैल्यू फाइंड करने के लिए मेरे पास एक राइट एंगल ट्रायंगल होना चाहिए। तो देखो राइट एंगल ट्रायंगल तो यहाँ पे हमारे पास है नहीं, तो उस राइट एंगल ट्रायंगल को बनाने के लिए क्या करेंगे हम यहाँ पे, सबसे पहले मुझे यहाँ पे एक इंटरवल ऑफ टाइम लेना पड़ेगा, इस टाइम एक्सिस में इंटरवल ऑफ टाइम लेना पड़ेगा, क्योंकि देखो, देखो जो आपका वेलोसिटी टाइम ग्राफ का जो स्लोप है, इट गिव्स एक्सेलरेशन. ये चीज मुझे यहाँ पे प्रूव करनी है कि ये जो वेलोसिटी टाइम ग्राफ है, इट गिव्स, इसका जो स्लोप होता है इट गिव्स एक्सेलरेशन, ये हमें एक्सेलरेशन देता है। तो देखो यहाँ पे जो एक्सेलरेशन के फॉर्मूले में क्या आता है, ये इंटरवल ऑफ टाइम आता है, इसीलिए हम यहाँ पे इंटरवल ऑफ टाइम ले रहे हैं। तो सपोज करके ये आपका ओरिजिन पॉइंट है और यहाँ पे आपका टी वन सेकंड हो रहा है, यहाँ पे आपका ये टी टू सेकंड हो रहा है। ओके, ये इंटरवल ऑफ टाइम ले लिया मैंने, यहाँ से लेकर के यहाँ तक का ये इंटरवल ऑफ टाइम है। अब देखो यहाँ इसके बाद हमें क्या करना है, यहां से एक लाइन प्रोड्यूस करनी है ऊपर की तरफ, इस ग्राफ की तरफ एक लाइन प्रोड्यूस करनी है ये, और यहां पे भी मुझे एक लाइन प्रोड्यूस करनी है ऐसे ऊपर की तरफ।
ऐसा हम इसलिए कर रहे हैं ताकि हमें एक राइट एंगल ट्रायंगल मिल सके। इस टेन अल्फा की वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए हमारे पास एक राइट एंगल ट्रायंगल होना चाहिए, ठीक है, तभी हम इस टेन अल्फा की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं जो आपका स्लोप होता है। अब देखो अगर मैं यहाँ से एक लाइन प्रोड्यूस करता हूँ, ये अगर मैं ये लाइन जो है इस टाइम एक्सेस के पैरेलल है, तो यहाँ पे भी एंगल क्या बनेगा आपका, अल्फा एंगल बनेगा। ओके, देखो ये यहाँ पे अगर अल्फा एंगल बन रहा है तो यहाँ पे भी क्या बनेगा, अल्फा एंगल बनेगा। तो यहाँ पे जो हमने ये कंस्ट्रक्शन किया था इसे अब आप इरेज कर दीजिए, इसकी अब हमें जरूरत नहीं है, ठीक है। तो हमें क्या करना है, अब इस वाले टेन अल्फा को फाइंड करना है, इसकी वैल्यू फाइंड करनी है। ओके, अब देखो ये जो टाइम है, ये जो टी वन सेकेंड है, ये टी वन सेकेंड यहाँ से लेकर के यहाँ तक, ठीक है, ये यहाँ पे ये ओरिजिन है, यहाँ पे जीरो सेकेंड है और यहाँ तक ये टी वन सेकेंड है और यहाँ तक आपका टी टू सेकेंड है, ये आपका टोटल टी टू सेकेंड है, ये आपका टोटल टी वन सेकेंड है। और ये वाला इंटरवल ऑफ टाइम यहाँ से लेकर के यहाँ तक का इंटरवल ऑफ टाइम हमने ले रखा है। अब देखो सपोज करके टी वन सेकेंड में उसका जो वेलोसिटी है, वेलोसिटी ये हो गया V one velocity, okay, V one velocity. और ये जो टोटल टी टू सेकेंड है, टी टू सेकेंड में उसका जो वेलोसिटी हो गया वो वेलोसिटी है वी टू वेलोसिटी. ओके, देखो ये ग्राफ है ना, तो इस ग्राफ, ये ग्राफ है, इस ग्राफ की हेल्प से मैं ये पता कर सकता हूँ कि टी वन सेकंड में कितना वेलोसिटी हुआ था। तो उसके लिए क्या करना है, ये लाइन प्रोड्यूस कीजिए, इधर लाइन प्रोड्यूस कीजिए, यहाँ पे ये वी वन, ठीक है, ये टी वन सेकंड में यहाँ पे जो वेलोसिटी रहा होगा उसे मैंने वी वन बोल दिया। और ये टी टू सेकंड में ये आप ऐसे लाइन प्रोड्यूस कीजिए, इधर लाइन प्रोड्यूस कीजिए, तो यहाँ पे जो वेलोसिटी रहा होगा उसे मैंने वी टू बोल दिया। ओके, अब देखो मुझे यहाँ पे एक राइट एंगल ट्रायंगल ये मिल गया है, बस हमें यहाँ पे क्या करना है, टेन अल्फा की वैल्यू फाइंड करनी है। अब देखो यहाँ पे ये जो होगा, ये वाला जो है, ये पहले से नेमिंग कर देते हैं इसकी, ये ए हो गया, ये बी हो गया, ये सी हो गया। तो ये जो बी सी है इसकी वैल्यू कितनी होगी, उसकी वैल्यू देखो जो यहाँ से लेकर के यहाँ तक जो वैल्यू होगी ना, जो भी चेंज इन वेलोसिटी होगी वही इस बी सी की भी वैल्यू होगी। तो देखो इस वैल्यू को यहाँ से लेकर के यहाँ तक इसकी वैल्यू कितनी होगी, वो होगा ये we to आपका यहाँ तक हो गया और ये we one आपका यहाँ तक हो गया। तो इस we to से अगर मैं इस we one इन दोनों को अगर सब्ट्रैक्ट कर दूं तो यहाँ पे का जो चेंज इन वेलोसिटी है वो निकल जाएगा। तो ये कितना हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा आपका V two minus V one. जब मैं इस we to से इस we to से इस we one को माइनस करूंगा तो यहाँ पे का जो चेंज इन वेलोसिटी है वो निकल जाएगा। तो ये जो बी सी है इसकी वैल्यू कितनी हो गई, V two minus V one. अब देखो ये जो ए बी है इसकी वैल्यू कितनी होगी, इसके बराबर होगी ये जो इंटरवल ऑफ टाइम है। तो ये वाला जो इंटरवल ऑफ टाइम है ये कितना है, ये total T two minus T one, तो ये कितना हो जाएगा आपका T two minus T one. Okay, अब देखो ये जो आपका टेन अल्फा होता है, टेन अल्फा का क्या फॉर्मूला होता है आपका, tan alpha is equal to क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। ये बी सी ये परपेंडिकुलर है अपॉन बेस ए बी, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका ये B C upon A B. अब देखो यहाँ पे ये जो बी सी है, बी सी कितना है, V two minus V one, तो ये हो गया आपका V two minus V one divided by A B कितना है, T two minus T one, ये हो गया आपका T two minus T one.
अब देखो ये जो v2 two minus we one है, t2 two minus T one है, ये किसका फॉर्मूला होता है, एक्सेलरेशन का फॉर्मूला होता है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका, एक्सेलरेशन आ जाएगा। तो यही तो हमें प्रूफ करना था यहाँ पे कि जो slope of velocity time graph gives acceleration. ये जो इसका इस ये जो वेलोसिटी टाइम ग्राफ हमें गिवन है, जब हमने यहाँ पे स्लोप कैलकुलेट करा तो स्लोप क्या दे रहा है हमें, एक्सेलरेशन दे रहा है। ये क्या है आपका, एक्सेलरेशन है, ठीक है। तो देखो ये स्लोप क्या है, स्लोप होता है आपका टेन अल्फा। टेन अल्फा मतलब ये जो ग्राफ गिवन है इस ग्राफ का टाइम एक्सिस के साथ आपको एंगल फाइंड करना था, जो भी टेन अल्फा का वैल्यू होगा वही आपका क्या होगा, एक्सेलरेशन होगा। तो ये आपका प्रूफ हो गया है। एक्चुअल में आपके एग्जाम में जो क्वेश्चन आएगा ना वो ये क्वेश्चन आएगा कि slope of velocity time graph gives what, तो आपको लिखना है कि slope of velocity time graph gives acceleration, ठीक है। तो ये टॉपिक आपका कंप्लीट हो जाता है। ओके।